जी हाँ दोस्तों, मेरे कुछ साथी हैं जिनका नाम है सुचित, पवन, नीरज, धीरज, दीपक। इन्होंने कहा है कि भैया मुझे ना abhavjany rog समझा दीजिए। तो भाई घबराओ मत, आज के इस वीडियो से जो मैं आपको बताऊंगा ना एकदम भेजा में ही जाएगा। और ये इतना आसान सा टॉपिक है ना यार कि यार एक ही बार में आप समझ जाओगे। ओके, तो यहाँ पर आप इजी वे में देखते रहिए और आपको दिख क्या रहा है। जैसे ही मैंने ऊपर किया बस आपको टेंशन खत्म, गया काम से। बस इसको इतना आसान है कि आप देखते ही समझ जाएंगे। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर लिखा क्या हुआ है। अगर इसका हम abhavjany rog का अगर इंग्लिश मीनिंग देखते हैं तो देखिए दोस्तों, इसका अगर हम इंग्लिश देखें तो deficiency disease, मतलब ये कि डिफिशियंसी का मतलब होता क्या है, कमी। कमी यानी कह सकते हैं अभाव, और डिजीज यानी कह सकते हैं रोग या कह सकते हैं बीमारी। तो इसका जो हिंदी निकल आता है क्या आता है, abhavjany rog या कह सकते हैं hintajany rog, या इसको हम कह सकते हैं कमी के कारण होने वाला रोग। तो यहाँ पर मैंने लिख क्या रखा है कि खान पीन की कमी से होने वाला रोग या होने वाला बीमारी, रोग या बीमारी बात सेम ही है। ओके, तो खान पीन की कमी से होने वाला रोग हमारा क्या कहलाता है, अभावजन्य रोग। यानी इजीली कहें तो यहाँ पर मैंने लिख क्या रखा है, पोषक तत्वों की कमी के कारण होने वाला रोग आपको क्या कहलाता है, अभावजन्य रोग कहलाता है। तो आपको बहुत ही आसानी से समझ आ गया होगा। समझना यह है कि यार पोषक तत्व क्या है। गाइज आपने नाम सुना ही होगा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज लवण, ये सब हमारे पोषक तत्व है। इन्हीं को, इन्हीं की कमी के कारण हमारा क्या होता है, अभावजन्य रोग। ठीक है, तो यहाँ पर आप परिभाषा में देख सकते हैं और इसको अगर आप लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से लिखिए। ओके।